नमस्ते, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, अभी जो है पटना मेट्रो के द्वारा जो है अलग अलग पदों पे भर्ती निकाली गई है। हालांकि आपका जो भर्ती होने वाला है पूरी तरह से कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होने वाला है और साथ ही साथ इसमें कुछ ऐसे भी पोस्ट है जो कि डेपुटेशन वाले हैं, वो भी यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। तो कैसे जो है फॉर्म को भरना है और कौन-कौन से भर्ती निकाली गई है, कौन से पदों पे भर्ती के लिए आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। देखिए, सबसे पहले Patna metro rail corporation limited का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको आना है। यहाँ पे आने के बाद जो है वैकेंसी का सेक्शन आपको देखने को मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है। और आप सभी जानते हैं कि मार्च में ही इसका भर्ती निकाली गई थी अलग अलग प्रकार के पोस्ट पे, तो मैंने वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया था। अभी आप देखेंगे तो अलग अलग जो है नोटिफिकेशन के तहत यहाँ पे अलग अलग जो पोस्ट है यहाँ पे पटना मेट्रो में निकाले गए हैं, जिसके लिए अगर आप इच्छुक हैं, योग्य हैं तो आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहला जो पोस्ट है डायरेक्टर का है, जो कि इलेक्ट्रिकल एंड सिस्टम के लिए होगा, एक पदों पे आपका भर्ती होगा। इस तरह से देखेंगे तो विभिन्न प्रकार के जो है इसमें पोस्ट रखे गए हैं, ठीक है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो भी अकाउंटेंट असिस्टेंट्स होते हैं उनके लिए एक पोस्ट यहाँ पे निकाला गया है, जो कि डेपुटेशन वाले या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव जो असिस्टेंट्स होते हैं उनके लिए भी दो पोस्ट निकाले गए हैं और जो ऑफिस असिस्टेंट्स होते हैं इनके लिए तीन पोस्ट निकाले गए हैं। इस तरह से आप जोड़ेंगे तो लगभग बीस पदों पे जो है आपका भर्ती निकाली गई है और सबके सामने जो नोटिफिकेशन आपको दिया गया है इसको आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें देखिए सभी लोग जो है फॉर्म को नहीं भर पाएंगे क्योंकि कुछ पहले से कहीं काम कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत, वो अपना डेपुटेशन पे फॉर्म को भर सकते हैं। और आप नए कैंडिडेट हैं तो आपके पास कहीं ना कहीं अनुभव होनी चाहिए। तो इसमें जो भी फ्रेशर है वो फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं तो पहले ही वीडियो छोड़ के जा सकते हैं, आपके लिए भर्ती नहीं होने वाला है, ठीक है। तो जिस भी पोस्ट के लिए आपको फॉर्म को भरना है उसके सामने जो भी पीडीएफ दिया गया है, जैसे कि मान लीजिए मुझे ऑफिस असिस्टेंस के लिए फॉर्म भरना है तो इसके सामने जो पीडीएफ का आइकन दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसका जो पीडीएफ है ना यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। और सात तारीख को ही ये जारी किया गया है और आपका जो है पूरी तरह से वॉक इन इंटरव्यू, यानी कि किसी प्रकार की कोई भी एग्जाम नहीं होगा, इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। और ये जो है पूरी तरह से सबइंदा, यानी कि आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे आपका जॉब होने वाला है। बाकी इसमें देखेंगे तो सभी पोस्ट को जो है मेंशन किया गया है और उसके लिए जो भी बताया गया है कि आपका जो डेपुटेशन रहेगा या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड रहेगा। डेपुटेशन का मतलब कि आप कहीं भी किसी स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर कोई ऑफिसर पद पे या फिर किसी भी पद पे काम कर रहे हैं जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया होगा, जो ऑलरेडी जो काम करते हैं प्रतिनियुक्ति लिए हुए हैं वो यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। और कॉन्ट्रैक्ट बेस का मतलब ये होता है कि और करके यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन आपको दिए गए हैं इस क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस को फुलफिल करते हैं तो आप यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो सभी के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन यहाँ पे मेंशन किए गए हैं और सभी के लिए देखेंगे तो इसमें बोला गया है कि अगर आपके पास अनुभव है तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। इवन आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो भी देखेंगे ऑफिस असिस्टेंट का जो पोस्ट है इसमें भी बोला गया है कि आप कहीं स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत ऑफिस असिस्टेंट के रूप में काम कर रहे हैं तो डेपुटेशन पे अपना फॉर्म भर सकते हैं। नहीं तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है और आपके पास पाँच साल का रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस है तो फॉर्म को भर सकते हैं। तो देखेंगे तो सभी के लिए कुछ ना कुछ अनुभव यहाँ पे मांगा गया है, तो कहीं ना कहीं आपके पास अनुभव होनी चाहिए तो यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी यहाँ पे इन्वायरमेंटल एंड सोशल का जो जीएम के पोस्ट है इसमें बोला गया है कि अगर आप इन्वायरमेंट मैनेजमेंट या फिर qualification must be from the government recognise university with minimum sixty percent marks, अगर इसमें आपके पास अनुभव भी नहीं है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी सब में देखेंगे तो थोड़ा बहुत ना थोड़ा बहुत अनुभव यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप देख लेंगे। बाकी जो आपका आवेदन होगा छब्बीस छः तक यहाँ पे आवेदन आप करेंगे, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है पूरी तरह से ऑनलाइन आवेदन करना है और आपको जो है ईमेल के माध्यम से संपर्क करना होगा, मतलब अपना ईमेल आईडी और जो भी मोबाइल नंबर है वो देना आपको अनिवार्य होगा, क्योंकि इंटरव्यू जब भी आपका शेड्यूल होगा, शॉर्टलिस्टेड आप होंगे तो आपको जानकारी उसी के माध्यम से दी जाएगी, ठीक है। और ये जो है पूरी तरह से आपका कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब होता है, किसी प्रकार की कोई सरकारी नौकरी है नहीं, सॉरी सरकारी नौकरी नहीं है, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी और भी जानकारी यहाँ पे दिया गया है कि आपका जॉब डिस्क्रिप्शन क्या रहेगा, ठीक है, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, वाल वाल का इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन होगा, सभी जानकारी मैंने बता दिया हुआ है। अब यहाँ पे मान लीजिए फॉर्म को आपको भरना है तो आपको होम के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे सबसे पहले अपना जो है रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करना होगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले अपना जो नेम है, मोबाइल नंबर है, उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालकर वेरीफाई करेंगे, फिर यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे और उसी पासवर्ड को कंफर्म पासवर्ड में यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद क्रिएट अकाउंट के बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही रजिस्ट्रेशन आप कंप्लीट करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा, तो लॉगिन करने के लिए जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया हुआ है उसको यहाँ पे डालेंगे, जो भी आपने पासवर्ड क्रिएट किया था उस पासवर्ड को डालेंगे, साइन इन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप जो है इस तरह से लॉगिन कर जाएंगे, ठीक है। लॉगिन करने के बाद अप्लाई करने के लिए हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, जिसमें सबसे पहले रिक्रूटमेंट टाइप का आपको सिलेक्शन करना है कि आप डेपुटेशन वाले पोस्ट को भरना चाहते हैं या फिर यहाँ पे कंट्रेक्चुअल जो पोस्ट होता है उसके लिए आवेदन करना चाहते हैं। तो जो भी आपका कंडीशन होगा आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो जो भी आपको पोस्ट के लिए लगता है कि आप एलिजिबल हैं और इच्छुक हैं, फॉर्म को भरना चाहते हैं, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे।
फिर यहाँ पे देख सकते हैं कि पेरेंट जो है डिपार्टमेंट यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं होता है, लेकिन अगर आप डेपुटेशन यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो आपका जो पेरेंट डिपार्टमेंट है वो यहाँ पे रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है फादर या फिर हस्बैंड का नेम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपका जो एज है वो बताएंगे। फिर यहाँ पे अपना आधार नंबर, जेंडर बताएंगे, मेल है या फिर फीमेल है। उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी अपना बताएंगे, कैटेगरी आप यहाँ से बता सकते हैं कौन से कैटेगरी से आते हैं। फिर यहाँ पे अगर विकलांग है तो बता सकते हैं, आपके ऊपर किसी प्रकार की कोई क्रिमिनल केस है तो उसकी जानकारी आप बता सकते हैं, नहीं है तो नो करेंगे। फिर यहाँ पे जो भी आपका एड्रेस डिटेल्स है वो आपको फिलअप करना है कि आपका जो कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो क्या है, यहाँ पे स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड के साथ। अगर आपका परमानेंट अगर अलग है तो अलग भरेंगे, नहीं तो सेम यहाँ पे भरेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, जैसे कि आपने टेंथ जो है कौन से बोर्ड से पास किया हुआ है, उसका ब्रांच या फिर सब्जेक्ट क्या है, आपने कब पास किया हुआ है, उसका परसेंटेज क्या है, और यहाँ पे उसको अपलोड भी करना पड़ेगा, जो भी उसका सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपने बारहवीं या फिर डिप्लोमा कर रखा हुआ है तो उसकी जानकारी आप बता सकते हैं, कौन से बोर्ड कोर्स यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, उसका सब्जेक्ट, ब्रांच या फिर डिसिप्लिन क्या है, कब पास किया हुआ है, परसेंटेज क्या है, सर्टिफिकेट को आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। उसके बाद आपने graduation, BCom, BA, BTech, BBA, BCA किया हुआ है तो इस कोई भी एक जानकारी यहाँ पे सेलेक्ट करके आप यहाँ पे उसकी जानकारी भरेंगे और उसका जो भी पासिंग ईयर वगैरह वगैरह है, सर्टिफिकेट है, उसको अपलोड करेंगे। और भी कोई जानकारी आपको ऐड करना है तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से लिख कर जो भी आपके पास जानकारी है, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, उसको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास कोई प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है, जैसे कि हमने यहाँ पे जो फॉर्म फिलअप करने के लिए सिलेक्ट किया हुआ है ऑफिस असिस्टेंस, इसमें देखेंगे तो आपका जो है अनुभव भी मांगा गया है, तो कहीं ना कहीं आपको अनुभव बताना होगा। तो आपने जो है कौन से ऑर्गेनाइजेशन में काम किया हुआ है और कौन से पोस्ट पे काम किया हुआ है, कब से लेकर जो है कब तक काम किया हुआ है, आपके पास कितना एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जो भी इसका मिनिमम एक्सपीरियंस बताया गया है उतना आपको फुलफिल करना होगा। फिर अपने जॉब का डिस्क्रिप्शन आपको देना होगा किस प्रकार के आप काम करते थे, क्या डिस्क्रिप्शन था, कितना आपको सैलरी था। फिर यहाँ पे एक्सपीरियंस लेटर भी आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो भी अपना एक्सपीरियंस है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, और भी कोई अनुभव आपके पास है उसको ऐड करना चाहते हैं, क्लिक करके आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं या फिर रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो अपलोड करना है, चूज फाइल के बटन पर क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका फ़ोटो होगा ना उसको यहाँ से अपलोड कर देंगे, ठीक है। देखिए पचास के बी से जो है कम इसका फाइल साइज होनी चाहिए तो आप यहाँ पे इसको अपलोड कर पाएंगे, उससे ज़्यादा होगा तो आप यहाँ पे अपलोड नहीं कर पाएंगे। फिर यहाँ पे अपना जो भी सिग्नेचर है उसको आपको अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है और प्रीव्यू के बटन पर क्लिक करके जो भी अपने जानकारी फिलअप किया हुआ है उसको प्रीव्यू करेंगे और उसके बाद सेव के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रीव्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी जानकारी फिल आउट किया हुआ है वो सभी जो है प्रीव्यू में आपको देखने को मिलेगा, जिसको आप चेकआउट करेंगे और यहाँ से क्लोज करेंगे। तो जैसे ही सेव के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा कि क्या आप श्योर है फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिशन के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्म है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। लेकिन आपको लगता है कि हमें जो है दोबारा यहाँ पे चेक करनी चाहिए, कोई गलती हो सकती है, तो let me रीचेक के बटन पर क्लिक करके आप इसको रीचेक भी कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि सभी जानकारी सही है तो आप यहाँ पे फाइनल सबमिशन के बटन पर क्लिक करके अपना जो फॉर्म है यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद क्या होगा कि जो भी आपका इंटरव्यू है उसको शेड्यूल किया जाएगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। फॉर्म को भरने से पहले जो भी इनका डिटेल्स नोटिफिकेशन है उसको रीड आउट कर लीजिएगा और पूरी टर्म एंड कंडीशन और समझने के बाद ही आपको फॉर्म को फिलअप करना है। उम्मीद है मैंने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे और आपके मन में कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।